नमस्कार, आप देख रहे हैं द भारत खबर। दिल्ली वालों का नए मेयर का इंतजार खत्म होने वाला है। नगर निगम चुनाव में arvind kejriwal की आम आदमी पार्टी को बहुमत मिला है, लेकिन मेयर को लेकर सस्पेंस बना हुआ है। अब ताज़ा अपडेट ये है कि दिल्ली वालों को बहुत जल्द ही नया मेयर मिलने वाला है। 27 दिसंबर को मेयर चुनाव के लिए नामांकन शुरू हो रहा है और 6 जनवरी को इसके लिए वोट डाले जाएंगे। सीटों की संख्या के हिसाब से आम आदमी पार्टी का मेयर बनना तय है, लेकिन दूसरी बड़ी पार्टी बीजेपी भी मेयर सीट के लिए दावा ठोक रही है। इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि दिल्ली में एमसीडी के एकीकरण के बाद मेयर की शक्ति बढ़ा दी गई है। ऐसे में सवाल उठने लगा है कि दिल्ली में कौन ज़्यादा Powerful होगा, मेयर या फिर मुख्यमंत्री। चलिए इसको समझते हैं। सबसे पहले मेयर क्या होता है, कैसे चुना जाएगा। मेयर यानी महापौर किसी भी नगर निगम के प्रमुख को कहा जाता है। किसी एक शहर की बुनियादी व्यवस्थाओं की जिम्मेदारी महापौर के पास होती है। मेयर अपनी कैबिनेट यानी मेयर इन काउंसिल का गठन करते हैं। एमसीडी में नियमों में बदलाव के बाद दिल्ली में पाँच साल के लिए 250 पार्षद चुने गए हैं। यही पार्षद मेयर का चुनाव करेंगे। हालांकि लोकसभा और राज्यसभा के मेंबर भी इसमें वोटिंग कर सकते हैं। मेयर का कार्यकाल एक साल के लिए होगा। अब मेयर के पास कितनी ताकत होगी? तो मेयर नगर निगम के अधिकारी से जुड़े कोई भी फैसला लेने के लिए स्वतंत्र होगा। मेयर के पास किसी भी फैसले की फाइल उपराज्यपाल या केंद्र के पास भेजने की अनिवार्यता नहीं होगी। निगम का सदन ही सर्वोच्च विधेयक पास कराने के बाद कानून लागू होगा। दिल्ली नगर निगम का बजट 14,804 करोड़ रुपए है, जिसे खर्च करने के लिए मेयर स्वतंत्र होगा। साथ ही मेयर चाहे जो निगम के किसी भी अधिकारी और कर्मचारियों का तबादला कर सकते हैं। ये तो थी मेयर की बात। अब मुख्यमंत्री क्या होता है? दरअसल मुख्यमंत्री किसी भी राज्य क्षेत्र का प्रशासक होता है, जो कानून व्यवस्था और राजस्व समेत तमाम जनहित से जुड़े नियम बनाकर लागू करवाता है। हालांकि दिल्ली की स्थिति उलट है। राजधानी होने की वजह से दिल्ली में मुख्यमंत्री के पास कोई भी अधिकार नहीं दिया गया है। संविधान की धारा दो सौ उनतालीस ए ए के मुताबिक दिल्ली के मुख्यमंत्री को अभी फैसलों की फाइल उपराज्यपाल के पास भेजना अनिवार्य होगा। साथ ही इन फैसलों को उपराज्यपाल मानने के लिए बाध्य नहीं है। arvind kejriwal सरकार ने इस कानून को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है। ऐसे में क्या दिल्ली के मुख्यमंत्री के पास मेयर जितनी भी शक्ति है?
चलिए जानते हैं। दिल्ली का मुख्यमंत्री दिल्ली सरकार के अधीन कर्मचारियों का तबादला नहीं कर सकता है। दिल्ली का मुख्यमंत्री सरकार से जुड़े फैसले खुद ले सकता है, लेकिन उपराज्यपाल से मंजूरी अनिवार्य है। दिल्ली सरकार की सभी फाइलों की मंजूरी के लिए केंद्र और उपराज्यपाल के पास भेजना अनिवार्य है। दिल्ली सरकार का बजट पचहत्तर हजार आठ सौ करोड़ रुपए है, लेकिन मुख्यमंत्री को इसे खर्च करने के लिए परमिशन लेना जरूरी है। ऐसे में आपको लग रहा होगा कि यहां मेयर की ताकत मुख्यमंत्री से ज्यादा है, जो सही है, लेकिन मेयर अगर आपका बना, यानी आम आदमी पार्टी का बना, इस स्थिति में मुख्यमंत्री ही Powerful रहेगा, क्योंकि दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal आपके संयोजक हैं, नगर निगम चुनाव के प्रमुख चेहरा भी रहे हैं। मेयर जो भी बनेगा वो मुख्यमंत्री से हर काम में सलाह जरूर लेगा और सरकार का आदेश भी मानेगा। लेकिन अगर मेयर बीजेपी का बनता है या फिर बन गया तो इस स्थिति में टकराव बढ़ेगा, क्योंकि मेयर सरकार के आदेश मानने के लिए बाध्य नहीं है। नगर निगम मेयर के पास मुख्यमंत्री से ज्यादा पावर है। ऐसे में यहां मुख्यमंत्री कम Powerful होंगे, इसलिए बीजेपी मेयर चुनाव में जीत का दावा ठोक रही है। आपको बता दें कि 27 दिसंबर को मेयर चुनाव के लिए नामांकन शुरू होगा और 6 जनवरी को वोट डाले जाएंगे। मेयर के अलावा डिप्टी मेयर और 6 मेयर इन काउंसिल का भी चुनाव होना है। आप देख रहे हैं द भारत खबर।